तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं Last day rules Survival. तो गाइस ये जो सर्वर है ये मेरा सर्वर है, मेरा बनाया हुआ सर्वर है, ठीक है। तो आज इसमें अभी बेज ड्रॉप आने वाली है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि यार एक वीडियो आज दोबारा से बना के आपको दिखाते हैं। काफ़ी बंदे सर्वर में आ चुके हैं, वैसे पूरा सर्वर ज़्यादा बंदों ने नहीं खेला है, आठ दस बंदे ही थे जो लगातार खेल रहे थे शुरुआत से, लेकिन अभी लगभग 25 से 30 बंदे आ चुके हैं खेलने के लिए। लास्ट में बंदे बढ़ जाते हैं क्योंकि बेज ड्रॉप का लालच रहता है, मतलब बेच का लालच रहता है। तो आप लोग देख सकते हैं कौन सा कौन सा बंदा खेल रहा है अभी सर्वर में। तो वैसे तो ये सर्वर नो एडमिन सर्वर था और मैंने लेकिन इसमें कुछ रूल्स बनाए थे, मैं खुद इसमें आता था। और देखो कुछ रोकथाम करनी भी ज़रूरी रहती है गाइस, जैसे कि अगर एक बंदा दूसरे को कुछ गलत बातें बोल रहा है तो उनको रोकना चाहिए। क्यों? क्योंकि कुछ बंदे तो आ, चलो ठीक है आ, मेरे जैसे रहते हैं, लेकिन कुछ शरीफ भी रहते हैं, तो उनको ऐसी बातें पसंद नहीं आती, तो इसीलिए मेरे जैसे बंदों को रोकना थोड़ा ज़रूरी हो जाता है। ओके, तो इसीलिए मैंने थोड़ा कुछ बंदों को बैन किया सर्वर से, लेकिन बाद में मैंने उनको अनबैन भी कर दिया। हालांकि उनको ये बात बताई नहीं, बाद में उनको पता चली, ठीक है। तो मतलब गलती का एहसास हो जाए यार, और क्या है। तो चलो यार गाइस, अभी जल्दी से, मेरा थोड़ा इंटरनेट कनेक्शन बेकार चल रहा था, अब मैंने थोड़ा दूसरा नेट काम में लिया है। तो अब मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कि देखो बेज ड्रॉप जो है वो आई है बायो रिसर्च लैब पर। तो सारे बंदे दौड़ के जा रहे हैं हू हू करते हुए बायो की तरफ। तो अभी जल्दी से देखते हैं बायो पर चलकर क्या बसड़ मच रही है। तुम बेस में बैठे रहोगे क्या? तुम भी तो जाओ। वैसे मैं इन दोनों को नहीं जानता हूँ, लेकिन फिर भी मैं इनको बोल रहा हूँ। वैसे मेरी आवाज़ इनके कानों तक नहीं पहुँचेगी। आ, तो भाई ऊपर की साइड में गू दादा है, आ, नाम अच्छा है वैसे। नीचे है गू जय, यार नाम अच्छा है, ये नाम मैं सोच रहा हूँ कि मैं भी रख लूँ। चलो ठीक है। और एक बात मैं बता दूँ, इस सर्वर में मैंने आ, राज भाई को भी एडमिन दे रखा है। ए, ए, कुछ ज़्यादा ही हो रही है आज। तो मैं बता रहा था राज भाई को भी एडमिन दे रखा है, तो वो भी नज़र बनाए हुए थे कि कौन सा बंदा गलत बातें बोल रहा है, कौन सा बंदा बग यूज कर रहा है, ठीक है। तो उन्हें बैन करना था गाइस, बग वग ये सब कुछ नहीं चलेगा। ज़मीन पे कैनन लगा दी गाइस, मेरे पास में स्क्रीनशॉट भेजे हैं लोगों ने डिस्कॉर्ड पर, ज़मीन पे कैनन लगी हुई थी। मैं आपको भी दिखा सकता हूँ, आप लोग डिस्कॉर्ड पे आइए और मीडिया में देख लीजिए हमारे डिस्कॉर्ड पे। बिल्कुल जो लेग कह रहे हैं ना, उसमें ज़मीन पे कैनन लगी हुई थी इस सर्वर में। अब बताओ बंदों का क्या करूँ मैं, ये तो मेरे भी गुरुजी बन रहे हैं, मुझे इतना सब कुछ आता है, लेकिन ज़मीन पे कैनन लगाना ये मुझे नहीं आता यार गाइस, पता नहीं कैसे लगती है यार। चलो मैं कर भी नहीं सकता हूँ।
चलो तो अभी बायो के पास में पहुंच चुका हूं मैं, देखते हैं आज जो बेच है वो किसके हाथ में जाएगी, ठीक है। एक बात मैं बता दूं, ये सर्वर है ना, ये सर्वर बिल्कुल आसान है गाइस। मैंने लोगों के लिए ये सर्वर बिल्कुल आसान कर दिया है। हमेशा कंप्लेंट आती थी जब भी मैं सर्वर बनाता था कि टैलेंट वाले आके बेच ले जाते हैं, हमेशा ये कंप्लेंट आती थी। इंडियन बंदे ही ज़्यादातर खेलते थे मेरा सर्वर, तो वो यही बोलते थे आपका सर्वर बेकार है, आप कुछ करते ही नहीं हो, टैलेंट वाले आके हमसे बेच ले जाते हैं, हम शुरू से खेलते हैं। तो इस बार मैंने टैलेंट को ही बैन कर दिया गाइस इस सर्वर से, ठीक है। तो इस सर्वर में मतलब आपका जैसे मान लो फुल टैलेंट है और किसी का टैलेंट नहीं है, लेकिन आप दोनों सेम रहोगे, मतलब टैलेंट वर्क नहीं करेगा इस सर्वर में आने के बाद में। मेरा खुद का भी नहीं कर रहा है, आप लोग बोलते हो ना मैक्स टैलेंट है, लेकिन इस सर्वर में आने के बाद में मैं भी नूबड़ा बन गया, मतलब कि जो मेरा टैलेंट है वो भी बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। तो अब तो कोई कंप्लेंट नहीं आएगी यार, मैंने सभी के लिए बराबर कर दिया है। अब देखे देखते कौन जीतता है। अब इंडियन भी जीत सकते हैं यार बेच, इससे ज़्यादा और क्या करूँगा। वैसे इस टाइम पे जो बेच ड्रॉप आप लोग देख रहे हैं ये बड़ी खूबसूरत दिखाई दे रही है यार गाइस, देखो ना, मतलब चौथी सालगिरह आ गई है यार लास्ट रूल्स की, ठीक है। और मेरी चौथी सालगिरह कब आएगी शादी की मुझे याद नहीं है यार, मेरी शादी कब हुई थी। चलो खैर हटाओ शादी की बात। आ, मैं ये बोल रहा था बंदे हर तरफ से बढ़ते आ रहे हैं बेच ड्रॉप की तरफ, और इजी म्यूटेंट वेट कर रहा है कि आओ आओ रसगुल्ला खाओ। अरे यहाँ पे यार रोबोट वोबोट भी आ चुके हैं गाइस, बंदे तो रोबोट बना के लेकर आए हैं, रोबोट वाले लेकर जाएंगे मेरे हिसाब से, मुझे लग रहा है यार बेच, क्योंकि अब इनके इनके पास में टैलेंट तो नहीं है, टैलेंट वैसे किसी के पास में नहीं है, लेकिन इनके पास में रोबोट का पावर आ गया ना यार। लेकिन इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, रोबोट पे मैं बैन नहीं लगा रखा हूँ, और रोबोट पे बैन होता भी नहीं है यार किसी भी सर्वर में। ऐसा अगर सब कुछ पे बैन लगा देंगे फिर खेलेगा कौन, ये भी बात रहती है। अब गाइस एक बात मैं और बता देता हूँ, कुछ लोग हमारे सर्वर को बेकार भी बताते हैं, हालांकि हो सकता है बेकार हो, मैं ये नहीं कहता यार, अलग अलग सोच होती है। तो एक बात लेकिन मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि काफ़ी लोग ऐसे हैं जिनको पहली बार हमारे सर्वर में बेच मिली है, ठीक है। तो वो लोग तो यही बोलते हैं कि हाँ मतलब इनके सर्वर में बेच मिली है, तो हमने मतलब जो जीता उसको बेच मिल गई, सीधी सी बात है। और जब मैंने शुरुआत में सर्वर बनाए थे उसमें थोड़ा सा मैंने अब्यूज़ किया था, क्योंकि मुझे विदेशी जीतते हुए दिखे और इंडियन हारते हुए दिखे, तो इसलिए वो इंडियन ऐसे थे जो पूरा सर्वर खेले भी थे, और तब मैंने टैलेंट बैन भी नहीं किया था उस सर्वर में। तो वो लास्ट में आए टैलेंट वाले और वो बेच लेकर चले गए, तो मैंने वो विदेशी थे उनके साथ में स्कैम करके इंडियन को बेच दे दी थी, क्योंकि असल में एक तरह से वो इंडियन ही जीते थे यार सर्वर, पूरा सर्वर खेले हैं यार, तो इसलिए तो उस टाइम बात समझ में आ रही थी। लेकिन अब सर्वर ऐसा बन रहा है इसमें टैलेंट है ही नहीं, तो इसीलिए दोनों तरफा की बात बराबर है। तो इसलिए ना मैं अब इंडियन की हेल्प करूँगा सर्वर में, ना विदेशी की। अब देखो यार सब कुछ आपके सामने है, बिना टैलेंट के कोई भी बंदा एसएमजी से आए या एआर लेकर आए, मुझे कोई मतलब नहीं है, रूम करो और एआर लेकर आओ। अब अगर आप लास्ट में उतरोगे सर्वर में खेलने के लिए, भैया उसमें मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तो एसएमजी दे रहा हूँ हर बार सेल्फ फ्री करने पर, तो एसएमजी से फाइट लो फिर। तो ये है बात गाइस, ठीक है, सच्चाई ये है। तो आप लोग भी खेल सकते हैं। अगला सर्वर इसके मतलब ख़त्म होने के साथ में तुरंत मैं बना दूंगा, टैलेंट बैन रहेगा, फिफ्टी एक्स सर्वर है, तो आप लोग सोशल सर्वर में ढूंढ लेना, नाम मैक्समोर फिफ्टी एक्स साठ सेकेंड है। ओके, बाकी अगर कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे डिस्कॉर्ड पे आके पूछ सकते हैं। एडमिन की तरफ से कोई मदद नहीं मिलेगी गाइस, ये भी सच्चाई है। अब मैं बिल्कुल भी किसी भी तरह का अब्यूज़ करना बंद कर दिया हूँ, और बग और साथ ही साथ गलत बातें बोलना चैट में, इन दोनों पे बैन है। अगर कोई करेगा तो उसको सर्वर से किक किया जाएगा, ठीक है। बस ये दो ही रूल्स है सर्वर के। अभी तक भी टाइमिंग चल रहा है यार बेज ड्रॉप पे, भैया कौन लेकर जाएगा यार। मुझे तो लग रहा है यार ये जो मतलब ये वाला लीजन है ना, गु जय गु दादा, यही लेकर जाएंगे यार। नाम में दादा आ गया ना तो दादा ही है यार। चलो देखते हैं यार, अभी थोड़ा सा टाइम है बेज ड्रॉप टूटने में। उधर की साइड में बजूका वजूका चल रही है यार गाइस, यार बजूका का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जा रहा है, बढ़िया है वैसे तो। गाइस बेज ड्रॉप टूटी, टूटने के बाद में कौन सा बंदा बेच उठाया ये मुझे पता नहीं चल पाया ये लाइव देखते हुए, लेकिन बाद में मुझे पता चला कि असल में टोबी नाम के बंदे के पास में बेच है और वो शुरू से खेल रहा है सर्वर को, ठीक है। तो अच्छी बात है उसको मिल गई बेच, लेकिन वो वहाँ से बेच लेकर निकलेगा कैसे, ये भी एक बात है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो बेच है वो अभी तक बायो में ही रुकी हुई है। लगभग मतलब बेच ड्रॉप टूटे हुए दस मिनट हो चुकी है और दस मिनट से अभी तक भी बेच बायो में ही है। और जहाँ तक बात रही बेच किसके पास है, तो टोबी के पास में बेच है। ऊपर की साइड में आप लोग देख सकते हैं बायो का जो ये ऊपर का हिस्सा है इसके ऊपर है टोबी, ठीक है, और उसके बैग में बेच है। अब इस सर्वर के कुछ लोग मतलब इंडियन जो भाई लोग हैं वो बोल रहे हैं कि पीजी भाई इसको नीचे उतारो, तो यार मैं पकड़ के थोड़ी उतारूंगा यार, मैं एडमिन हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ यार, वो ऊपर चढ़ गया तो मारो बंदों को, और क्या कर सकते हैं, बेस तो तभी मिलेगी। तो इसलिए मैंने इनको बोल दिया है कि भाई मैं कुछ मदद नहीं कर सकता हूँ, वो ऊपर चढ़ गया वो उसकी बात है। तो इसीलिए अब बंदे क्या है कि टावर वावर बना रहे हैं और उसको किल करने की ट्राई कर रहे हैं। देखो उधर की साइड में दो बंदे चले गए हैं ऊंची पहाड़ी पर। लेकिन यहाँ से मैं एक बात देख रहा हूँ यार, टोबी के पास में बेच है ये तो समझ में आ गया, लेकिन उसका यहाँ से निकलना वो थोड़ा मुश्किल है यार गाइस, ये बात मैं देख रहा हूँ यार, क्योंकि इतने बंदे हर तरफ फैले हुए हैं, वो बाहर निकलेगा मतलब नीचे आएगा तो फिर क्या होगा? एक बात मैं बता दूं आप सभी को, इस सर्वर की एक बात मुझे अभी पता चली कि टोबी के पास में तो ग्लाइडर है, इसीलिए वो उड़ के ऊपर चला गया बेच लेकर बायो के ऊपर की साइड में। लेकिन बाकी बंदों से पूछा तो उन्होंने कहा कि हमारे पास में ग्लाइडर ही नहीं है। मैं कहा भैया यार फिर उसके बाद शुरू से सर्वर खेलते तो ग्लाइडर बना लेते, तो किसी ने भी ग्लाइडर नहीं बनाया, सिर्फ एक ही बंदे के पास में ग्लाइडर है यार। देखो ऊपर की साइड में बजूका चलाई तो जा रही है, लेकिन टोबी अभी भी बचा हुआ है। देखो ग्लाइडर सिर्फ एक ही बंदे के पास में दिखाई दे रहा है और कोई भी मुझे उड़ता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। हालांकि रोबोट बन के आ गए, लेकिन ग्लाइडर से कोई मुझे दिखाई नहीं दिया टोबी के अलावा। यहाँ से काफ़ी ऊंचा है यार बायो का जो मतलब नज़ारा है। ओके तो गाइस देखो काफ़ी देर तक फाइट चलती रही और टोबी ऊपर ही रहा बायो के, लेकिन अंत में उसे उतरना तो था क्योंकि बेच उसको भी रखनी थी कैबिनेट में, तभी तो उसको मिलेगी, नहीं तो ऐसे बैग में लेकर बैठे रहने से तो कुछ नहीं मिलेगा। तो अंत में टोबी उतरा नीचे और उतरने के बाद में उसको बंदों ने किल कर दिया, क्योंकि वो अकेला इतने बंदों को कैसे संभालता, ये तो बात पहले से ही साफ थी। तो जैसे ही वो नीचे आया उसको बंदों ने किल किया। और ये जो बेस आप लोग देख रहे हैं, इस बेस के बंदे थे कुछ अलग ही, उन्होंने बेच ला के इस बेस में रख दिए। ठीक है, अब बात यह है कि इस बेस पे भी रेड करने के लिए वो लीजन वाले आ गए जिनके बारे में मैं बता रहा था ना, ये दादा जो भी ऐसे नाम है, वो लोग आ गए हैं रेड करने के लिए। ये लोग अभी जंप किए हैं सर्वर में, जंपर है, लेकिन इन्होंने शॉप से सब कुछ लिया है। तो चलो ये बेस रेड होना स्टार्ट हो गया है। स्टील का सेक्शन निकल गया है इधर की साइड से और डोर पे बॉम्ब लगाए जा रहे हैं सी फोर। तो गाइस बीच में मैंने वीडियो बंद कर दिया था क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि यार टोबी अभी तक काफ़ी देर में नीचे आएगा, लेकिन वो बस उस टाइम पे आ गया। चलो तो एक डोर टूट गया है, वाल पे बॉम्ब लगाए जा रहे हैं, कैबिनेट यहीं पे होगी, सही है बात। स्लीपिंग बैग सब कुछ टूट गए। तो इनके लिए रेड वेड करना ये सब कुछ इजी था क्योंकि शॉप से इन्होंने बॉम्ब लिए और इनको वन हिट गन जो मैंने शॉप में डाल रखी है वो बंदों से मिल गई, इन्होंने शॉप से नहीं ली, मैंने चेक किया था, इनको तो बंदों ने ही दे दी। मतलब वन हिट होते हुए बंदे बिना टैलेंट के भी ले लिए यार, बताओ कमाल की बात है। तो टोबी अभी भी ऑनलाइन तो बना हुआ है, वो किसी ना किसी तरह से बेच निकालने की कोशिश तो करेगा, लेकिन देखते हैं बेच लास्ट में किसके पास रहती है। अगर ये बंदे बेच ले गए ना गाइस, तो फिर उसके बाद ये मुश्किल ही दूसरे लोगों को बेच लेने देंगे। पता है क्यों? क्योंकि ये पूरा लीजन है यार, और ये लोग जिस तरह से फाइट कर रहे हैं ना, ये पूरे एक साथ रह रहे हैं। तो एक साथ रहने का मतलब है कि ये संभाल लेंगे पूरे बंदों को। अभी तक संभाल ही रहे हैं यार, इनको मैंने एक बार भी अभी तक बहुत कमी से किल होते हुए देखा है इनके लीजन के बंदों को। तो कैबिनेट लगा दी गई है यहाँ पे।
चलो तो बेच तो इनको मिल गई होगी, कैबिनेट ही तोड़ दी तो। तो गाइस अभी जो बेच है वो जो दादा वो कुछ ऐसा नाम था, और वो लोग मतलब बेच लेकर चले गए हैं, ये देख सकते हो आप लोग। और वो पूरे के पूरे एक साथ चल रहे हैं, एक जगह है सारे के सारे पूरे लीजन वाले, ठीक है। और सभी बंदों को उन्होंने कंट्रोल किया हुआ है। इतने बंदे खेल रहे हैं लेकिन इतने बंदों को उन्होंने संभाल रखा है, ये मामूली बात नहीं है। टैलेंट इनके पास में भी नहीं है और टैलेंट ए टू जेड बंदों के पास में नहीं है। तो अब बैटल चैट में लोग लिख रहे हैं मतलब भाई फोर विस सर्वर, मतलब कि चार बंदों ने पूरे सर्वर के बंदों को संभाल लिया, ये हुआ है गाइस। मैंने अगर देखा है तो यार इनकी फ़ाइट काफ़ी ज़बरदस्ती और देखो अभी भी ये लोग रेड कर रहे हैं ताकि बंदे धीरे धीरे आना बंद हो जाए। यहाँ पे बेच जहाँ पे ये रखेंगे यार, आसपास ही रखेंगे कहीं पे। और देखो एक बात ये भी है कि बेस भी अभी बनाएंगे। तो गाइस मैं बता दूं आप सभी को कि इस सर्वर में आगे क्या हुआ। इस सर्वर में जो ये लीजन वाले हैं इन्होंने अपना बेस बनाया और बेस बना के उसी में बेच रखी, सभी पूरे बंदों के होते हुए उन्हें भी संभाला और बेच भी रखी, ठीक है। और अंत में बेच इन्हीं को मिली है, मैंने देख लिया था सर्वर के एंड में, और फिर मैंने नया एक सर्वर और बना भी दिया है, तो आप लोग उसमें आके खेल सकते हैं। टैलेंट इस बार भी बैन है। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और जितने भी हमारे भाई लोग हैं जिन्होंने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से यार सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए बाय।